साथियों नमस्कार। उम्मीद है कि आप घर में होंगे और सुरक्षित होंगे। आज जिस महत्वपूर्ण मुद्दे के ऊपर आप लोगों के साथ मैं बात करूंगा, उम्मीद है कि वो मुद्दा हर किसी परिवार और हम सभी साथियों को छूता होगा। साथियों, मैं उस मुद्दे के ऊपर बात रखूंगा, खासकर 18 से 45 वर्ष के जो नौजवान हैं उनको जरूर ये छूता होगा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग उसके ऊपर अपनी राय जरूर रखेंगे। तो साथियों, कोरोना काल की इस टाइम में मैं बात कर रहा हूं वैक्सीनेशन और जो कोविड वैक्सीन है 18 से 45 वर्ष के ऊपर, 18 से 45 वर्ष तक के नौजवान हैं, उनका वैक्सीनेशन होना कितना महत्वपूर्ण है और अभी तक उसके ऊपर सरकार द्वारा, स्वास्थ्य विभाग द्वारा कितनी वैक्सीनेशन हुई है और अभी तक उनका क्या प्लान है। तो आपको ये बता देना चाहता हूं कि खासकर मैं अगर अपने भरमौर विधानसभा क्षेत्र की बात करूं तो 18 से 45 साल की उम्र के जितने भी नौजवान हैं, सबसे पहले पंचायतों में प्रशासन ने कमेटियों का गठन किया, जिसमें हेल्थ वर्कर थे, फ्रंटलाइन फ्रंटलाइन कोविड वॉरियर जो पंचायती राज के प्रतिनिधि थे और हेल्थ वर्कर थे और टीचिंग जो स्टाफ था, उनकी एक कमेटी बना करके हर पंचायतों में रजिस्ट्रेशन का एक कार्य शुरू किया था। और आप जानते हैं कि लगभग सभी पंचायतों में वो रजिस्ट्रेशन का जो कार्यक्रम था वो पूर्ण हो चुका है। और जिस समय रजिस्ट्रेशन हुआ था, बड़े दुर्भाग्य की बात है कि Himachal pradesh की में इतना इंटीरियर एरिया है, गांव में हिमाचल बसता है और एक विधानसभा में तीन तीन चार चार स्टेशनों पर जाकर के 18 से 45 साल के नौजवान जो है वो अपना वैक्सीनेशन करवाएंगे। यही नहीं, सच्चाई ये है कि सरकार के पास वैक्सीन वैक्सीन की अभी तक सप्लाई नहीं है। और आपको बताना चाहूँगा कि जैसे सरकार के प्रतिनिधि ने ही और सरकार के अधिकारियों ने ये कहा है कि हिंदुस्तान में जितना वैक्सीनेशन होना चाहिए था उससे ज़्यादा वैक्सीन का सप्लाई जो है वो अदर्स कंट्री को हिंदुस्तान कर चुका है। और सच्चाई ये है कि अभी तक हमारे भारत में वैक्सीन का स्टॉक जो है वो बिल्कुल नहीं है। अभी अगर मैं बात करूं Himachal pradesh में जो रजिस्ट्रेशन हो चुका है उनको वैक्सीन लगवाने का, तो रजिस्ट्रेशन होने के बावजूद इस तरीके से उलझाया जा रहा है और आई वॉश किया जा रहा है कि पहले रजिस्ट्रेशन करो, उसके बाद स्लॉट का बुकिंग करो, स्लॉट का बुकिंग करने के बाद एक हफ्ते में दो दिन का समय सोमवार और शुक्रवार को वैक्सीनेशन होना है और वो भी आधे घंटे के अंदर अंदर सौ लोगों से ज्यादा एक स्थान पर वैक्सीन नहीं लगाई जा सकती। इसका मतलब क्या हुआ?
मैं Himachal pradesh के माननीय मुख्यमंत्री जयराम जी से निवेदन करना चाहता हूं कि सबसे पहले तो जो ग्रामीण क्षेत्र है, ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र है, उसमें वैक्सीनेशन का जो सेंटर है, आप तीन या चार सेंटर रख रहे हैं, ऊपर से प्रदेश में लॉकडाउन लगा हुआ है, हिमाचल गांव में बसता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि अगर मैं बात करूं भरमौर विधानसभा क्षेत्र की, तो ब्लॉक भरमौर में दो सेंटर वैक्सीनेशन के लिए रखे गए हैं, उसमें एक भरमौर है, दूसरा गरोला है। तो आपको बताऊं कि भरमौर में आपको क्या लगता है कि लॉकडाउन के समय अगर बसें नहीं चली होगी, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम नहीं होगा, तो कुगती, हड़सर, पालनी, बड़ग्रां पंचायत के लोग क्या पैदल आकर के वैक्सीनेशन लगाने के लिए 20-20, 25-25 किलोमीटर भरमौर या गरोला पहुंच पाएंगे? क्या ये पॉसिबल है? नंबर दो, दूसरा सबसे दूसरा सेंटर आपने गरोला में रखा है, तो नया ग्रां से लेकर के, कुंवारसी से लेकर के, औरा फाटी से लेकर के, सली से लेकर के, बन्नी तुंदा से लेकर के जो हमारा पूरा इंटीरियर एरिया है, आपको क्या लगता है कि वो सभी लोग गरोला में जो लगभग अपने घर से 20 से 25 किलोमीटर लोग पैदल जाकर के वैक्सीन लगवा करके घर पहुंचेंगे, जो कि प्रैक्टिकल नहीं है। ठीक इसी तरह से अगर मैं बात करूं महिला ब्लॉक की, तो वहां पर भी आपने दो स्टेशन जो हैं वो वैक्सीनेशन के लिए रखे हैं, एक महिला और दूसरा गहरा। तो ये पूरा दूर दराज क्षेत्र, चाहे बलोट की बात करूं, खुंदेल की बात करूं, कुनेड, गांड, प्रीणा और साथ में रुनकोटी, सामरा, इतने दूर दराज में क्षेत्र हैं जिनका अपने घर से लेकर के वैक्सीनेशन सेंटर जो रखे हैं लगभग 25 से 30 किलोमीटर का डिस्टेंस है, वहां पर पहुंच करके बिना ट्रांसपोर्टेशन के लॉकडाउन के अंदर वैक्सीनेशन लगाना क्या पॉसिबल है? हम जानते हैं कि आपके पास वैक्सीन का बिल्कुल स्टॉक नहीं है और आप ग्रामीण लोगों के साथ एक भद्दा मजाक कर रहे हैं, नौजवानों के साथ एक भद्दा मजाक कर रहे हैं कि नौजवानों को आंकड़ों में उलझाए रखें कि पहले वो वैक्सीनेशन का रजिस्ट्रेशन करें, उसके बाद फिर वो स्लॉट बुक करें, उसके बाद सौ लोग आए, सौ लोग आ गए तो थोड़ा पूरा स्टॉक होगा, उससे वैक्सीन लगा दिया जाएगा। तो मेरा यही निवेदन है माननीय मुख्यमंत्री जी से कि आप एक स्टैंड लीजिए और वैक्सीनेशन का और वैक्सीन का स्टॉक Himachal pradesh में लाइए और 10 दिन के अंदर अंदर पूरे Himachal pradesh में, खासकर जो नौजवान है हमारे Himachal pradesh और भारत की सबसे बड़ी ताकत नौजवान है, 18 से 45 साल के बीच में लगभग 70 प्रतिशत आबादी Himachal pradesh की है, हिंदुस्तान की है, Himachal pradesh की है। और अगर आप उनको वैक्सीन नहीं दे पाएंगे इस महामारी में, तो Himachal pradesh का नौजवान इस सरकार को और आपको कभी भी माफ नहीं करेगा। मेरा आपसे निवेदन है कि जिस तरह से 45 वर्ष की उम्र से ऊपर के लोगों को वैक्सीनेशन उनके पंचायत हेडक्वार्टर में, पीएचसी में, सीएचसी में, सब सेंटर में लगा है, उसी तरीके से सभी लोगों को, नौजवानों को भी वैक्सीनेशन की सुविधा दी जाए, ना कि आपके पास स्टॉक ना होने के वजह से आप नौजवानों को कभी रजिस्ट्रेशन में, कभी स्लॉट बुकिंग में, कभी इधर कभी उधर उलझाने की बात ना करिए। यही मेरा आपसे निवेदन है कि प्रशासन और खासकर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी भी और जिला प्रशासन और जो सब डिवीजन लेवल पर हमारे अधिकारी बैठे हैं, वो फीडबैक दें कि भाई इस तरीके का जो खासकर इंटीरियर एरिया है, ये चीज़ें यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। आप लोगों ने Himachal pradesh के, मैं स्वास्थ्य विभाग से ये पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों ने वैक्सीनेशन का एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया, आपको ये पता नहीं है कि भरमौर, लाहौल, किन्नौर और हिमाचल का जो ग्रामीण क्षेत्र है, उनके गांव की पंचायतों की हेडक्वार्टर से कितनी कितनी दूरी है, और आपने मात्र एक ब्लॉक में दो दो स्टेशन रख दिए, ऊपर से लॉकडाउन है, ना तो ट्रांसपोर्टेशन है, ना आ, कोई आ सकता है ना जा सकता है। अगर आ जा सकता है तो गाड़ियां ना बसेस चल रही हैं, और वो वैक्सीनेशन के लिए स्टेशन पर कैसे पहुंचेगा? इसलिए मेरा निवेदन है, कोई भी प्लान आप बना रहे हैं तो खासकर वहाँ की ग्राउंड रियलिटी को देखते हुए आप कार्य करें। और दूसरा, अगर आपके पास वैक्सीन का स्टॉक नहीं है तो नौजवानों को आप नौजवानों की भावनाओं के साथ खेलने की कोशिश ना करें और उनको इस तरीके का बेवकूफ़ समझने की कोशिश ना करें। आपसे यही निवेदन है कि आप जल्द से जल्द Himachal pradesh के जो नौजवान हैं 18 से 45 वर्ष की उम्र में, उनको वैक्सीन लगवाएं और उनके ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ ना करें। जय हिंद, जय भारत।